नमस्कार साथियों, मैं चंदन सिंह नेगी एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे YouTube channel Negi ji classes में। और आज के हमारे इस वीडियो में हम जानने वाले हैं भोटिया जनजाति के बारे में। और हमारे आज के इस वीडियो में हम जानेंगे भोटिया लोगों का आवास निवास, इनकी भाषा, इनकी सामाजिक व्यवस्था तथा इनकी अर्थव्यवस्था के बारे में। इसके अलावा जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होंगे वो मैं आपको बीच-बीच में बताता रहूँगा। और इससे पहले हम अपना दो वीडियो कंप्लीट कर चुके हैं जिसमें हमने जाना है tharu janjati को और जौनसारी जनजाति को। इसके अलावा भी हमने दो और वीडियो बनाए थे इनसे पहले जिसमें हमने अपने सौ क्वेश्चंस को जाना था इन सभी जनजातियों के बारे में। वो सभी प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और वो सभी प्रश्न उत्तराखंड की एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, तो आपको एक बार उनको भी जरूर देख लेना चाहिए। इसके लिए आपको जाना होगा हमारे चैनल पर, वहाँ पे आपको एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी उत्तराखंड की जनजाति। वहाँ पे आपको ये सारे क्वेश्चंस और ये उत्तराखंड की जनजातियों के ऊपर हमारे सारे वीडियो वहीं पे आपको मिल जाएंगे। और अब जानते हैं भोटिया जनजाति के बारे में। तो जो ये भोटिया जनजाति है ये उत्तराखंड के अलावा हिमाचल और कश्मीर में भी पाई जाती है और अधिकतर ये ऊंचाई वाले स्थानों पर ही रहते हैं। इसके अलावा ये तिब्बत के कुछ हिस्सों में भी पाई जाती है और कश्मीर के लद्दाख वाले इलाकों में इन लोगों को भोटा कहा जाता है, जबकि हिमाचल के किन्नौर वाले हिस्सों में इनको भोट नाम से जाना जाता है। इसके अलावा उत्तराखंड में भी अलग-अलग जिलों में इनको अलग-अलग नामों से जाना जाता है। और जो ये भोटिया जनजाति है ये किरात वंश की मानी जाती है और ये एक अर्ध घुमंतु जनजाति है, यानी ये ऋतु परिवर्तन के साथ अपना आवास भी परिवर्तित करते रहते हैं, लेकिन ये अपने आप को खस राजपूत कहते हैं। उत्तराखंड के पिथौरागढ़, तिब्बत और नेपाल से सटे इलाकों में इन लोगों को भोटिया कहा जाता है। इसके अलावा इनकी कुछ उपजातियां भी हैं जैसे मारछा, तोलछा, जोहारी, सौका, दरमिया, चौंदासी, व्यासी, जाड़, जेठरा और छापरा, ये इनकी उपजातियां हैं। अब अगर बात की जाए उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड के पिथौरागढ़, चमोली, अल्मोड़ा और उत्तरकाशी जिलों में ये लोग निवास करते हैं। इन इलाकों में इनके दो सौ इक्यानवे गांव हैं और ये सभी गांव वृद्ध हिमालयी क्षेत्रों में स्थित हैं। उत्तरकाशी, चमोली और पिथौरागढ़ के कुछ इनके अंतिम गांव हैं, जैसे कि उत्तरकाशी के अंतिम गांव हैं अंगर, जादूंग, नेलांग। इसके बाद चमोली के हैं माणा, मलारी, नीति, टोला और मरतोली। इसके बाद पिथौरागढ़ के कुछ इनके अंतिम गांव हैं डूंग, मीलम, तेड़ांग, जोलिंग और कोंगकुटी। ये ये भोटिया लोगों के अंतिम गांव हैं जो कि तिब्बत बॉर्डर पे ही स्थित हैं। गढ़वाल के चमोली में इनको मारछा व तोलछा कहा जाता है। उत्तरकाशी में इन्हें जाड़ भोटिया कहा जाता है, जबकि पिथौरागढ़ में इनको जोहारी और सौका भोटिया कहा जाता है, क्योंकि ये इनकी उपजातियां हैं तो इनको यहाँ पे इसी नाम से जाना जाता है। अब बात करते हैं कि भाषा कौन सी बोलते हैं, तो इनकी एक अपनी विशिष्ट भाषा होती है जो कि तिब्बती बर्मी भाषा से संबंधित है।
और इस भाषा की ये छह अलग अलग बोलियां बोलते हैं। अब अगर बात की जाए इनकी शारीरिक संरचना की, तो देखने में इनकी प्रजाति तिब्बती और मंगोलियन प्रजाति का मिश्रण प्रतीत होती है। इनका कद छोटा होता है, सिर बड़ा, चेहरा गोल, आंखें छोटी, नाक चपटी, शरीर पर बालों की कमी और बालों का रंग भूरा रंग का होता है। जैसा कि आपने तिब्बती लोगों को देखा होगा, देखने में थोड़ा थोड़ा उन्हीं की तरह दिखते हैं और नेपाल के लोगों से भी इनका चेहरा काफ़ी ज़्यादा मिलता है। अब बात करते हैं भोटिया लोगों के आवास निवास की। ये जनजाति अर्ध घुमंतु जनजाति है, इसीलिए शीतकाल में तथा ग्रीष्म ऋतु में अपना आवास परिवर्तित करते रहते हैं। गर्मियों के समय में ये लोग अपनी पूरी फैमिली और पशुओं को लेकर ऊंचाई वाले हिमालयी क्षेत्रों में चले जाते हैं, जहां पर घास की सुविधा उपलब्ध रहे। और इनके इस आवास को कहा जाता है मैथ। इसके बाद जब शीतकाल प्रारंभ हो जाता है तो ये अपने परिवार और पशुओं के साथ दोबारा अपने शीतकालीन आवास में आ जाते हैं और इनके शीतकालीन आवास को कहा जाता है गुंडा या मुनसा। ये अपने द्वारा बनाए हुए छोटे छोटे लकड़ी के घरों में रहते हैं और और ये अपने लिए घर स्वयं ही तैयार करते हैं। और अब जानते हैं इनके परिधानों के बारे में। इनके जो पुरुष होते हैं वो एक खास तरह का वस्त्र पहनते हैं जिसे कहा जाता है रंगा। ये घुटनों तक का एक कोट होता है, इसे कहा जाता है रंगा। इसके अलावा बैजू या या खकचसी पहनते हैं, जो एक तरह का ऊनी पैजामा होता है। इसके अलावा चुंगठी या चुकल भी पहनते हैं, जिसे जो इनकी एक विशिष्ट प्रकार की टोपी होती है। और पैरों में ये बाँखें पहनते हैं, जो जो इनके ऊन के बनाए हुए जूते होते हैं। इनकी स्त्रियों के जो वस्त्र हैं वो हैं च्यूमाला। और जो ये च्यूमाला होता है ये एक तरह का मैक्सी तरह का वस्त्र होता है जो पूरा ऊपर से नीचे तक पहना जाता है। इसके अलावा होता है च्यू, ये आधी बाहाँ तक का एक वस्त्र होता है। इसके बाद होता है च्यूकला, ये टोपी की तरह एक वस्त्र होता है। इसके बाद जूख्य, ये कमर में बांधने वाला वस्त्र है, ये कम, इसको कमर में बांधा जाता है। इसके अलावा च्यूबती, ब्यूज्य, ये सभी वस्त्र इनकी स्त्रियां धारण करती हैं। और इनके यहाँ महिलाएं कई तरह के आभूषण भी पहनती हैं, जैसा कि आपने भोटिया लोगों में देखा होगा, आप इमेज में देख भी सकते हैं। इनकी स्त्रियों के जो आभूषण हैं उन्हें कहा जाता है लक्सेस, बीरावाली, झांकरी वाली, बलगण, खोगली, बेसर, मूंगे की माला, ये सभी आभूषण इनकी महिलाएं धारण करती हैं। और अब बात करते हैं इनके भोजन की। ये लोग भोजन में चावल या मंडवे का बना हुआ भात खाते हैं, जिसे कहा जाता है छाकू। इस, इसके अलावा ये बनाते हैं रोटी, जिसे ये कूतो कहते हैं। इसके बाद बड़े आकार की जो रोटी बनाते हैं इसे कहा जाता है पूली। इसके अलावा पतौड़ी और जौ और मंडवे के बने हुए सत्तू। इसके अलावा दाल, सब्जियां और मांस को भी ये लोग भोजन के रूप में लेते हैं। इसके अलावा मांस को सुखा कर रखते हैं ताकि इसको बाद तक भी यूज़ में लाया जा सके। इसके अलावा ये पीने में एक खास तरह का पेय पदार्थ पीते हैं जिसे कहा जाता है जिया। और जो ये जिया है ये दूध, मक्खन, चाय पत्ती, नमक और पेड़ों की छाल को इनको आपस में मथ कर गर्म पानी में उबालकर इसको पीते हैं। इसके अलावा एक विशेष पेय पदार्थ भी है जिसे ये छंग या चाकती कहते हैं। ये एक प्रकार की शराब होती है और इसका प्रयोग किया जाता है जब इनके यहाँ कोई शादी, फंक्शन या कोई त्यौहार होते हैं। और इस छंग को महिलाएं और पुरुष सभी लोग पीते हैं। अब बात करते हैं इनकी सामाजिक व्यवस्था के बारे में। इनकी जो सामाजिक व्यवस्था है वो पितृसत्तात्मक है, यानी इनके परिवार का जो मुखिया होता है वो बड़ा बुजुर्ग व्यक्ति पुरुष होता है। और इनके यहाँ पर जो संपत्ति का बंटवारा होता है वो पिता के जीवित रहते ही हो जाता है। और अगर बात की जाए यहाँ पे महिलाओं की स्थिति की, तो यहाँ पे महिलाओं को भी पुरुषों के समान अधिकार प्राप्त हैं, यानी यहाँ पर महिलाओं को कोई ज़्यादा बाउंडेशन नहीं है, वो भी पुरुषों के समान ही अधिकार उनको प्राप्त हैं। इन लोगों में पहले युवा ग्रहों का भी प्रचलन था, जिनको ये रंगभंग कहते थे। इनमें युवा पुरुष और स्त्रियां डांस करती थी, गाने गाती थी और मनोरंजन करा करती थी। अब अगर बात की जाए इनके विवाह की, तो यहाँ पर एक पत्नी प्रथा प्रचलित है और इनके यहाँ पर जो विवाह संबंध होते हैं वो माता-पिता ही तय करते हैं। जब रिश्ता जाता है तो ये वर पक्ष की ओर से भेजा जाता है और, और जो विवाह के कार्यक्रम होते हैं ये मेनली शीतकाल में ही होते हैं। कुछ भोटिया समाज में विवाह की दो प्रथाएं हैं, तत्सम और दामोला। देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं यहाँ पे कि भोटिया लोगों में विवाह की कितनी प्रथा प्रचलित हैं। तो दो प्रथाएं हैं, तत्सम और दामोला। ये कई बार परीक्षाओं में पूछा भी जा चुका है। इस प्रथा के तहत पहले बाराती कन्या के यहाँ पर जाते हैं और उसके बाद बाराती कन्या को अपने घर लेकर आ जाते हैं। इनमें सगाई की प्रथा वैसे तो नहीं होती है, लेकिन कहीं-कहीं इनके समाज में सगाई की प्रथा भी देखने को मिलती है। अब यहाँ पे जो एक सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि इनके यहाँ पे जो विवाह अवसर होते हैं, विवाहों में ये एक खास तरह का नृत्य करते हैं और इस नृत्य को कहा जाता है पौना नृत्य। इसको ये हाथों में एक रुमाल लेकर एक विशेष प्रकार का नृत्य करते हैं, इसे ही कहा जाता है पौना नृत्य। ये कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है कि कौन सी जनजाति के लोग पौना नृत्य करते हैं, तो वो करते हैं भोटिया जनजाति के लोग, और वो भी विवाह के अवसरों पर। इसके अलावा यहाँ पर भावज देवर विवाह भी देखा गया है, गंधर्व विवाह और पुनर्विवाह भी यहाँ पे मिलता है, लेकिन यहाँ पर बाल विवाह नहीं होता है। इनकी जो नातेदारी और रिश्तेदारी होती हैं वो जैसे कि हिंदू समाज में होती हैं, सेम उसी तरह की होती हैं। और जो भोटिया लोग हैं ये अपने संबंधियों को स्वारा कहते हैं और इनमें भी हिंदुओं की तरह ही प्रणाम जो है वो घुटने और सिर झुकाकर किया जाता है। और अब बात करते हैं इनके धर्म की कि इनका धर्म कौन सा है। तो भोटिया लोगों में ज़्यादातर हिंदू धर्म को ही मानते हैं, लेकिन उत्तरकाशी में रहने वाले कुछ भोटिया बौद्ध धर्म को भी मानते हैं।
इसके अलावा जो भोटिया लोग हैं इनके मुख्य देवता हैं वो हैं भूमियाल, गंवाला, बैगरैंगचिम, नंदा देवी, दुर्गा, कैलाश पर्वत, द्रोणागिरी, हाथी पर्वत, ये सभी इनके प्रमुख देवी देवता हैं। और ये लोग अपने देवी देवताओं को प्रसन्न करने के लिए पशुओं की बलि भी देते हैं। और अपने पशुओं की रक्षा के लिए ये लोग घंटाकर्ण, सिधवा, विहुआ और साई इन देवी देवताओं की पूजा करते हैं। जो ये भोटिया लोग हैं इनमें जब कोई मर जाता है तो उसकी आत्मा की शांति के लिए ये लोग गवन संस्कार करते हैं। इसके अलावा जो एक यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट है, वो ये है कि इनके यहाँ पर 12 वर्ष में एक कंडाली महोत्सव मनाया जाता है। और ये कई बार परीक्षाओं में पूछा भी जा चुका है कि किस जनजाति में कंडाली महोत्सव मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है भोटिया जनजाति में और ये प्रत्येक 12 वर्ष के बाद मनाया जाता है। इस उत्सव में ये अपने आसपास की कंडाली नाम की जो वनस्पति होती है पहाड़ों में, इसको समाप्त कर देते हैं। और इसके अलावा नाचते हैं, गाते हैं और अपने देवी देवताओं की पूजा करते हैं। अब बात करते हैं इनके मनोरंजन की। तो जो इनके मुख्य लोकगीत हैं वो हैं तुबेरा, बाज्यू तथा तिमली, ये इनके प्रमुख लोकगीत हैं। और यहाँ से काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न भी बनता है कि भोटिया लोगों के मुख्य लोकगीत क्या हैं, तो वो हैं तुबेरा, बाज्यू और तिमली। और यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी है कि इन, इनका जो एक विशेष प्रकार का वाद्य यंत्र होता है उसको ये कहते हैं हुड़के। ये एक प्रकार का छोटा सा ढोलक होता है, इस, इसको बजाकर ही ये नाचते और गाते हैं। और अब बात करते हैं इनकी अर्थव्यवस्था के बारे में। जैसा कि अन्य जनजातियों में भी देखा गया है कि जनजाति के लोग वन संसाधनों पर ही निर्भर रहते हैं, उसी तरह से भोटिया जनजाति भी कृषि और पशुपालन पर ही इनकी अर्थव्यवस्था चलती है। लेकिन इसके अलावा ये कुछ मात्रा में व्यापार भी करते हैं। ये ऊन के सामानों और जड़ी बूटियों का व्यापार तिब्बत के साथ पहले से करते आए हैं। ये पर्वतीय क्षेत्रों में सीढ़ीनुमा खेती करते हैं। इसके अलावा जो ये खेती की झूम प्रणाली है, इसी तरह की इनके यहाँ पे एक काटिल विधि होती है। इसमें ये वनों में आग लगाकर इसको खेतों को साफ करते हैं खेती योग्य बनाने के लिए। ये लोग मंडुआ, फाफर, जौ, गेहूं, आलू ये सब ये सब ये पैदा करते हैं। इसके अलावा जो इनके मुख्य पशु हैं वो हैं भेड़, बकरी और जीबू। जीबू ये एक तरह का बड़ा सा पशु होता है, गाय की तरह दिखने वाला, इसको भी ये लोग पालते हैं। भोटिया लोग उन्नीस सौ बासठ से पहले, यानी जब चीन का तिब्बत पे कब्जा नहीं हुआ था उससे पहले तिब्बत के लोगों से काफ़ी व्यापार किया करते थे। ये तिब्बत से नीतिमाणा, जोहार, दारमा, व्यास इन दरों से होकर व्यापार किया करते थे और ये तिब्बत के लोगों से गमैया पद्धति में व्यापार करते थे।
लेकिन अब धीरे धीरे ये तिब्बत की बजाय मैदानी भागों में भी व्यापार शुरू करने लगे हैं और ये मैदानी भागों में अब ऊन, ऊनी वस्त्र, ऊनी कालीन, सस्ते आभूषण, हींग और जड़ी बूटियों, इन सब का व्यापार करते हैं। और अब अगर बात की जाए इनकी शिक्षा व्यवस्था की, तो कुछ समय से इनके समाज में शिक्षा का स्तर काफ़ी बड़ा है, जिस कारण अब ये लोग प्राइवेट और सरकारी नौकरियों में भी जाने लगे हैं। और अब जानते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जाड़ भोटिया जनजाति के बारे में, क्योंकि यहाँ से आजकल बहुत से प्रश्न बनने लगे हैं उत्तराखंड के एग्जाम में, तो इसको भी जानना बहुत ही ज़रूरी है। जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि ये जाड़ भोटिया भोटिया जनजाति की ही एक उपजाति है और ये रहती है उत्तरकाशी के भगीरथी घाटी में। और इनका जो मूल गांव है वो है जादूंग, और इनके मूल गांव के पास जनक ताल स्थित है और ये अपने आप को जनक का वंशज मानते हैं। अब इनके बारे में जानना थोड़ा इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि बाकी जो भोटिया लोग हैं ये लगभग हिंदू धर्म को ही मानते हैं, लेकिन ये जो भोटिया जाड़ होते हैं ये ये पूर्ण रूप से बौद्ध धर्म के अनुयायी होते हैं। इनकी संस्कृति में कुछ हिंदू रीति रिवाज पाए जाते हैं, लेकिन जो इनका धर्म है वो बौद्ध धर्म ही है। इनकी जो बोलचाल की भाषा है वो है रोम्बा भाषा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि जाड़ लोगों की भाषा क्या होती है, तो इनकी भाषा है रोम्बा, जो कि तिब्बती भाषा से काफ़ी मेल खाती है। अब एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि इन लोगों के जो प्रमुख त्यौहार होते हैं वो होते हैं लोहसर और सुरगैन। ये इन लोगों के प्रमुख त्यौहार होते हैं। और जो ये लोहसर त्यौहार होता है ये बौद्ध पंचांग के अनुसार इस दिन नए साल की शुरुआत होती है। और जो ये सुरगैन त्यौहार होता है ये इसको भाद्र मास में मनाते हैं। और अब लास्ट में कुछ प्रश्न आप लोगों के लिए, जिनके जवाब आपको हमें नीचे कमेंट बॉक्स में देने होंगे। ये आपका एक तरह से रिवीजन है पूरे वीडियो का। तो इसमें हमारा पहला प्रश्न है कि सर्वाधिक भोटिया जनजाति उत्तराखंड के किस जिले में पाई जाती है। इसके बाद हमारा दूसरा प्रश्न है कि भोटिया जनजाति के लोगों का शीतकालीन आवास क्या कहलाता है। इसके बाद हमारा अगला प्रश्न है कि भोटिया जनजाति के लोगों का मुख्य भोजन क्या है। इसके बाद हमारा अगला प्रश्न है कि भोटिया जनजाति के लोगों का प्रिय पेय पदार्थ क्या है। इसके बाद हमारा अंतिम प्रश्न है कि भोटिया जनजाति के लोगों का मुख्य वाद्य यंत्र क्या है, इसको ये क्या कहते हैं। तो अगर अभी तक आप इन सभी सवालों के जवाब नहीं जानते हैं तो, तो एक बार आप वीडियो को दोबारा से ज़रूर देखें, इन सभी प्रश्नों के जवाब आपको यहीं इसी वीडियो के अंतर्गत मिल जाएंगे। आपको हमारा आज का ये वीडियो कैसा लगा आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें और इसे अधिक से अधिक शेयर भी करें ताकि ये वीडियो उन सभी तक पहुंच सके जो उत्तराखंड एग्जाम्स की ऑनलाइन तैयारी करना चाहते हैं। हम अपने इस चैनल पर उत्तराखंड gk की ऑनलाइन तैयारी करवाते हैं तथा टाइम टाइम पर जॉब रिलेटेड वीडियो और करंट अफेयर के वीडियो भी डालते रहते हैं। और जो हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हम जब भी अपना कोई नया वीडियो डालें उस तो उसका नोटिफिकेशन तुरंत आपको मिलता रहे। इसके बाद हम अपने नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे बोक्सा जनजाति को। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।